ना माशूका और ना ही कोई पत्नी। फिर सवाल यह है कि देश के नए डॉन का वारिस आखिर कौन होने वाला है? देश के नए डॉन उर्फ गुरुजी की अकूत संपत्ति का वारिस कौन होगा, ये सवाल इस वक्त पूछा जा रहा है। और ये बात हो रही है गुजरात के साबरमती जेल में बंद lawrence bishnoi और उसके गैंग की। और ये बात इसीलिए उठ रही है क्योंकि गुरुजी यानी कि lawrence bishnoi के गैंग के ज्यादा गैंगस्टर ब्रह्मचर्य का पालन कर रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि गुरुजी के गैंग में ना कोई गर्लफ्रेंड है, ना कोई माशूका है और ना ही कोई पत्नी है। वहीं lawrence bishnoi की क्राइम कंपनी का सालाना टर्नओवर करोड़ों में बताया जाता है। lawrence bishnoi हाल ही में एक बार फिर से गुजरात की साबरमती जेल से लेकर मुंबई, दिल्ली से लेकर कनाडा तक अगर किसी अपराधी के जुर्म के कारनामों की गूंज है तो वो देश का नया डॉन lawrence bishnoi उर्फ गुरुजी ही है। करीब अड़सठ साल के दाऊद इब्राहिम की आधी उम्र से भी कम, यानी कि महज बत्तीस साल का ये गैंगस्टर lawrence bishnoi, जिसके बुजुर्ग माता-पिता सुरक्षा कारणों से किसी सुरक्षित स्थान पर रहते हैं और परिवार में इकलौता एक छोटा भाई जिसका नाम अनमोल बिश्नोई है, जो भी बड़े भाई की ही राह पर चलकर क्राइम की दुनिया का हिस्सा है। और विदेशों से, अ, विदेशों से बड़े भाई की जो क्राइम कंपनी है उसे ऑपरेट भी ये अनमोल बिश्नोई ही कर रहा है। सबसे दिलचस्प बात यह भी है और गौर करने वाली बात भी यह है कि lawrence bishnoi की जो क्राइम कंपनी है और उसके अलायंस गैंग है, इसमें किसी भी गैंगस्टर की कोई गर्लफ्रेंड नहीं है और ना ही किसी ने अभी तक शादी की है। ये जो गुरुजी का गैंग है वो बाकी गैंगस्टर और दाऊद इब्राहिम की तरह ना ही शराब का सेवन करता है और ना ही अय्याशी में पैसा लुटाता है। ये बात जग जाहिर भी है कि खुद lawrence bishnoi जो है वो नवरात्रि में नौ दिन का मौन व्रत रखता है। और आपको मैं ये भी बता दूं कि जय बलकारी के ये जो गैंग के मेंबर हैं वो सभी भक्त हैं और मांस मदिरा से भी ये कोसों दूर रहते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं है, लॉरेंस का जो क्राइम गैंग है उसने बिल्कुल एक मल्टीनेशनल कॉर्पोरेट कंपनी की तर्ज पर एक लंबी चौड़ी वकीलों की जो फौज है वो भी रखी हुई है। और यही वजह है कि दिल्ली से लेकर देश के लगभग हर उस राज्य में जहां लॉरेंस या उसके गैंग के किसी भी सदस्य का केस चल रहा है, उसके वकील पैरवी के लिए वहां पर मौजूद होते हैं। इतना ही नहीं है, विदेशी धरती पर भी चाहे राजनीतिक शरण की बात आए या फिर खुद की पैरवी की, गोल्डी बराड़, अनमोल बिश्नोई ने वकीलों की यहाँ पर मदद ले रखी है। इसीलिए अब जब इन, इस गैंग की बात आती है और जब बाकी गैंग से, आ, इनकी तुलना की जाती है तो lawrence bishnoi की जो गैंग है वो इस वक्त थोड़ी अलग दिखाई पड़ती है। और इसीलिए सवाल ये उठता है कि देश के नए डॉन का वारिस आखिर कौन होगा। ऐसा इसीलिए क्योंकि lawrence bishnoi ने ना तो कोई शादी की है और ना ही कभी lawrence bishnoi की किसी गर्लफ्रेंड की खबर या पूरे गैंग के सदस्यों की कोई ऐसी खबर अभी तक निकलकर सामने आ पाई है।